Madhya Pradesh में लड़कियों के छोटे कपड़े पर सियासत तेज हो गई है। bjp महासचिव kailashvijayvargiya का बयान एक कार्यक्रम में आया, जहां लड़कियों को उन्होंने शूर्पणखा संबोधित कर दिया। तो एक बार फिर से लड़कियों के पहनावे पर kailashvijayvargiya ने बयान दिया है। उन्होंने कहा कि लड़कियां इतने गंदे कपड़े पहनकर निकलती हैं, महिलाओं को हम देवियां कहते हैं, लेकिन उनमें देवी का स्वरूप नहीं दिखता है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि रात को जब निकलता हूं तो नौजवानों को नशे में देखता हूं तो ऐसा लगता है कि उतर के उनमें 4-5 धर दूं। indore से बड़ी अपडेट आपको बता दें, जहां kailashvijayvargiya एक बार फिर अपने बयानों के बाद से चर्चा में है और उनके बयानों पर अब सियासत भी तेज हो गई है।
मैं रात में जब निकलता हूं और पढ़े लिखे नौजवानों को, बच्चों को जब झूमते हुए देखता हूं तो सच में ऐसी इच्छा होती कि उतर के और इनमें 5-7 ऐसे दो कि नशा उतर जाए। सच में कह रहा हूं, भगवान की कसम खा के कहता हूं, हनुमान जयंती को झूठ नहीं बोल रहा हूं। और लड़कियां भी इतने गंदे कपड़े पहन के निकलती है कि अपन महिलाओं को देवी बोलते हैं, उनमें देवी का स्वरूप ही नहीं दिखता, बिल्कुल सुपर्णखा लगती है एकदम।
तो kailashvijayvargiya ने लड़कियों के कपड़ों को लेकर एक बार फिर से सवाल उठाए हैं और उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि लड़कियां इतने गंदे कपड़े पहनकर निकलती हैं कि उनमें देवी का स्वरूप नहीं दिखता, बल्कि उन्हें शूर्पणखा नजर आती है। और इस बयान के बाद से अब लगातार सियासत तेज हो गई है। तो वहीं कांग्रेस भी लगातार bjp पर और kailashvijayvargiya पर लगातार निशाना साध रही है। तो indore की संस्कृति पर अब यह सवाल उठ रहा है। तो साफ तौर पर bjp महासचिव kailashvijayvargiya ने कहा है कि छोटे कपड़े पहनना लड़कियों को नहीं चाहिए, या लड़कियां इस तरह के जो गंदे कपड़े पहनकर निकलती हैं वो उन्हें सही नहीं लगता, और जिस तरह से युवा पीढ़ी नशे की ओर जा रही है वो भी सही नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर वो रात में नौजवानों को नशे में देखते हैं तो उन्हें गुस्सा आता है और ऐसा लगता है कि वो नीचे उतर के उनमें 4-5 धर दें। और इस खबर पर हमारे सहयोगी indore से पीयूष पारे हमारे साथ जुड़ गए हैं। पीयूष, जिस तरह से kailashvijayvargiya का बयान आया है, अब उस पर सियासत भी तेज हो गई है, क्या कुछ प्रतिक्रियाएं निकलकर सामने आ रही हैं?
देखिए, बिल्कुल ये पहला मौका नहीं है जब लड़कियों के कपड़ों को लेकर इस तरीके के बयान सामने आए हों। इससे पहले भी हमने देखा है कि तमाम जो नेता हैं, चाहे वो bjp के हों कांग्रेस के, उनकी तरफ से ऐसी बयानबाजी सामने आई है। लेकिन आप देखें किस तरीके से indore का जो कल्चर रहा है, इसे मिनी बॉम्बे कहा जाता है, और इसी तरीके से कहीं ना कहीं जो है वो इस बयान को लेकर भी तमाम जो लोग हैं उनके अलग अलग यहाँ पर जो है वो मायने निकाल रहे हैं। लेकिन जो लड़कियां हैं वो आखिर इस बयान को लेकर क्या सोचती हैं, कुछ लड़कियां उनसे हम लोग बातचीत करने की कोशिश करेंगे, जो ऐसी गर्ल्स हैं वो बताएंगे किस तरीके से जो है वो साफ तौर पर इस बयान को लेकर क्या सोचती हैं, किस तरीके से आप देखती हैं कैलाश जी का जो बयान सामने आया है, कैसे आप उन्हें देखती
मेरा मानना ये है कि अगर उन्होंने शूर्पणखा से कंपेयर करा है कि अगर हम ड्रेस पहन रहे हैं, हम अजीब से ड्रेस पहन रहे हैं तो शूर्पणखा होते हैं, तो शूर्पणखा तो साड़ी पहनती थी, तो फिर उनसे कैसे कंपेयर कर दिया। और उसके बाद हमें ये रीज़न दिया जाता है कि लड़कियां ऐसे ड्रेसेस पहनते हैं तो ऐसे केसेस होते हैं, रेप केसेस होते हैं, ये होते हैं, इसलिए लड़के इज्जत नहीं करते हैं। तो इज्जत करने वाला इंसान हर औरत की इज्जत करता है, चाहे वो शॉर्ट्स में हो या चाहे वो साड़ी में हो। वो अपनी माँ की इज्जत करता होगा तो वो सबकी इज्जत करेगा। और अगर वो देश के बाहर अगर हम केसेस देखा जाए तो हमारे इंडिया में तो अधिकतर औरतें जो साड़ी पहनते हैं उनके भी रेप होते हैं, तो फिर ड्रेसेस से रेप का क्या लेना देना। ऐसे तो हम अगर यूएस वगैरह में देखें, लोग लड़कियां शॉर्ट्स पहनती है फिर भी उनके रेप केसेस नहीं होते, क्योंकि वहाँ के जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो इतना स्ट्रिक्ट है कि उनको सज़ा मिलती है। हमारे इंडिया में रेप केसेस को सज़ा ही नहीं मिलती, आधे तो यूं ही बंद हो जाते हैं। Thank you.
क्या ड्रेसेस से आपको लगता है आकलन लगाया जा सकता है किसी भी जो है वो पुरुष या महिलाओं को लेकर या लड़कियों को लेकर?
अगर कोई भी लड़की छोटे कपड़े पहन रही है तो वो कैरेक्टरलेस है, उसको तमीज़ नहीं है, वो बदतमीज़ है, उसके लिए यही वर्ड्स यूज़ होते हैं। जबकि वही लड़का शॉर्ट्स पहन के घूमे तो वो ठीक है, लड़के हैं शॉर्ट्स पहन के घूम सकते हैं, बिना शर्ट के घूमे, घर में बिना शर्ट के घूम रहे गर्मी में कि गर्मी लग रही है। लड़कियाँ वही हाफ स्लीव्स के टॉप पहन ले तो वो बदतमीज़ है, कितनी बेशरम लड़की शॉर्ट्स पहन के घूम रही है, स्लीवलेस पहन के घूम रही है। बस, thank you.
तो देखिए, आपने सुना किस तरीके से ये लड़कियों की प्रतिक्रिया है, खासतौर पर जिस तरीके से यहाँ पर kailashvijayvargiya का बयान सामने आया उसे लेकर लड़कियां हैं, उनका कहना है कि अगर कपड़ों से ही कहीं ना कहीं यहाँ पर किसी के व्यवहार का या जो है वो कहीं ना कहीं कैरेक्टर का आकलन किया जाए तो वो शायद जो है वो सही नहीं है। अब देखना होगा किस तरीके से इस बयानबाजी को लेकर ये जो पॉलिटिकल कहीं ना कहीं यहाँ पर सीधे तौर पर आरोप प्रत्यारोप का दौर जो शुरू हुआ है वो कहाँ पर जाकर थमता है। लेकिन कांग्रेस इस पूरे मामले को लेकर जरूर जो है bjp महासचिव पर हमलावर हो रही है। जी।
चलिए पीयूष, जिस तरह से लगातार अब जो इस पूरे बयानबाजी के बाद प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं, स्वाभाविक है, चुनावी साल है और विपक्ष खास करके अगर कांग्रेस की बात करें तो कोई भी वो ऐसा मुद्दा नहीं छोड़ना चाहेगी जहां पर उसे bjp को घेरने का मौका मिले या bjp के कोई बड़े नेता को घेरने का मौका मिले। चलिए, कांग्रेस की क्या कुछ प्रतिक्रिया है पहले आपको वो भी सुना देते हैं।
भारतीय जनता पार्टी के नेताओं द्वारा बार बार महिलाओं को अपमानित किया जा रहा है। भाजपा नेता kailashvijayvargiya द्वारा कहा गया कि महिलाएं शूर्पणखा दिखती है, तो क्या महिलाओं के लिए आप इतना स्तरहीन हो गए हैं कि आप उन्हें आपत्तिजनक शब्दों के साथ संबोधन करते हैं? क्या देश की महिलाएं शूर्पणखा दिखती हैं आपको? यह आपकी सोच और आपका नजरिया है जो आप महिलाओं को इस नजरिए से देखते हैं। देश और प्रदेश की आधी आबादी को अपमानित करने का काम यदि कोई कर रहा है तो भारतीय जनता पार्टी कर रही है। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को महिलाओं से माफी मांगना चाहिए। आप जैसा चाहेंगे महिलाएं क्या वैसा ड्रेसेस पहनेगी? ये स्वतंत्र भारत है, इसमें सबको जीने, रहने, पहने और का अधिकार है। आप कौन होते हैं हमें रोकने वाले?
तो जिस तरह से लगातार बयानबाजी हो रही है और बयानबाजियों के बाद से जिस तरह से प्रतिक्रिया निकलकर सामने आ रही है, स्वाभाविक तौर पर यह तो तय है कि ये मामला इतनी जल्दी थमने वाला नहीं है। अभी और भी प्रतिक्रियाएं इसमें देखने को मिलेंगी। पीयूष हमारे सहयोगी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। पीयूष, अगर बात करें जिस तरह से अभी कुछ ही दिन पहले मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने लाडली बहना योजना को लेकर एक बड़े कार्यक्रम किए और योजना की घोषणा की और उसे लागू करवाने के लिए लगातार प्रशासनिक स्तर पर तैयारियां भी पूरी तरह से की जा रही हैं। और कांग्रेसियों की तरफ से ये सवाल भी उठाए जा रहे हैं कि एक तरफ आप लाडली बहना की बात करते हैं, दूसरे आपके नेता जो हैं वो महिलाओं को लेकर इस तरह की टिप्पणियां करते हैं। क्या लगता है इस सवाल में अब बीजेपी को घेरा जाएगा या बीजेपी घिर सकती है?
देखिए, जाहिर सी बात है, जब इससे पहले भी हमने देखा है कि बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव kailashvijayvargiya बेबाकी से कहीं ना कहीं अपने बयान देते हुए नजर आए। हालांकि दिग्गज नेता है, पॉलिटिक्स में बड़ा कद है उनका, लेकिन जिस तरीके का बयान सामने आया है उससे लेकर कहीं ना कहीं कांग्रेस को हमला बोलने का मौका मिला है। और साफ तौर पर इसे लेकर जो है वो तमाम जो कांग्रेस के लीडर्स हैं, प्रवक्ता हैं, वो लगातार ट्वीट के जरिए और बयानों के जरिए कहीं ना कहीं यहाँ पर हमला भी बोल रहे हैं। और जाहिर सी बात है, जैसा आपने जिक्र किया है, चुनावी साल है, 2023 का ये रण है, ऐसे में कांग्रेस को कहीं ना कहीं यहाँ पर ऐसे मुद्दों की तलाश भी है जिसके जरिए कहीं ना कहीं बीजेपी के नेताओं को घेरा जा सके। और उसी कड़ी में कहीं ना कहीं kailashvijayvargiya के इस बयान को निशाना कांग्रेस बना भी रही है। दूसरी तरफ लाडली बहना योजना को लेकर भी कांग्रेस लगातार ये कह रही है कि एक तरफ जहाँ पर जो है वो बीजेपी सरकार लाडली बहना योजना के जरिए महिलाओं के हित की बात करती है, लेकिन दूसरी तरफ उन्हीं की पार्टी के नेता इस तरीके की बयानबाजी करते हैं। तो कुल मिलाकर जिस तरीके से ये बयान सामने आया है, हालांकि ये मौका था जैन समाज के कार्यक्रम का जिसमें खुद बीजेपी महासचिव kailashvijayvargiya शिरकत करने पहुंचे थे और इसी दौरान उन्होंने ना सिर्फ लड़कियों को लेकर बयानबाजी की बल्कि लड़कों को लेकर भी कहीं नहीं उन्होंने कहा कि जिस तरीके से जो है।
बिल्कुल, और लगातार कई बार ऐसा देखने को मिलता है पीयूष, जब kailashvijayvargiya इस तरह के मंचों पर अपने दिल की बात रखते नजर आते हैं। अब देखना ये होगा कि आगे इस बयान को लेकर किस तरह की और प्रतिक्रियाएं आएंगी और kailashvijayvargiya की खुद की क्या कुछ प्रतिक्रिया उन प्रतिक्रियाओं पर रहने वाली है। बहुत बहुत शुक्रिया पीयूष हमारे साथ जुड़ने के लिए।